सार्धा सिना जोकी बिहार के फ्रसीद भोचपुरी लोग गाईका थी उनका कल मंगलवार पांच नौवंबर की देर रात दिल्ली एम्स में इलाज के दोरान निधन हो गया सार्धा सिना के निधन की खवर पुरे देश में दुख का मौल चाया हुआ है छट पर्व के गीतों के लिए जानी जाने वाली गाईका छट पर्व के दोरान ही ऐसे में इस दुनिया से चली गई सार्धा सिना लोग गीत के साथ साथ छट वा विवा गीत के लिए भी जानी जाती थी आप उनके पॉपलर टॉफ फाइब गाने सुन सकते हैं इनका जन्द बिहार के मितला छेतर में 1 अक्टूबर 1952 को हुआ सार्धा सिना जी ने मैथली बजी का भुचपूरी के लावा हिंदी गीत भी गाई हैं फिल्मों में इनके द्वारा गाय गई गीत काफी प्रचलित हुए हैं सार्दा सीना जी का गाना दुर्गा पूजा विभार सामरो या अन्य संगित सामरो में सार्दा सीना द्वारा गाय गई गीत अक्सर सुनाई देते हैं सार्दा सीना द्वारा किये गए स्टेश सो भी काफी दर्सकों को पसंद आता है तो चलिए इसी के साथ सुनते हैं सार्द को द्वारा बहुत पसंद किया गया है एल्बम दुलहीन से या गाना गाई का सार्दा सीना द्वारा गाया गया है और इसका संगीत वेद सेठी द्वारा दिया गया है इसको अब तक में 14,000 से भी जादा व्यूज मिल चुके हैं गाना नमबर चार लोग कलाकार सार्दा सीना से प्रसिद वॉलिवूड मुवी से गाना है गैंग्स ओफ वासेपूर पार्ट टू से आपको बता दे कि इस मुवी को हमारी वोजिवूड इस्टार सार्दा सीना ने अपनी इलेक्ट्रिक अवास दी है और इस गाने को 5 मिलियन लोगों ने अब तक देख चुके हैं इन नमबरों की संख्या दिन पर दिन बहुत तेजी से बढ़ रही है इस गाने को लोगों ने कमेंट में भी बहुत प्यार दिया है गाने के व्यूज देखके तो लगता है दर्सकों को खुब पसंद आ रहा है इस गाने को अब तक में 6 मिलियन व्यूज मिल चुके हैं और लोगों ने इस गाने पर अपना बहुत प्यार बरसाया है इसकी वजह से इस पर कमेंट भी 1246 मिल चुके हैं गाना नमबर दो सारदा सीना ने वॉलिवूड के लिए कई गाने गाए हैं 1996 में आई सल्मान खान की सुपर हिट फिल्म मैंने प्यार किया में सारदा सीना ने काहे तो से सजना गाना गाया है इसको लोग वॉलिवूड के साथ साद्वोजी वूड में भी पसंद करते हैं इस गाने को लोग बार बार सुनना पसंद करते हैं इस गाने को अब तक 12 मिलियन व्यूज मिल चुके हैं आज का गाना नमबर एक है जो टॉप पर आता है पहले पहले करनी हमचड यह गाना काफी महसूर है इस गाने को लोग बहुत पसंद भी करते हैं इस गाने को गाई का सारदा सीना ने अपनी आवास दी है और अभी तक देखे तो इस गाने को 13 मिलियन व्यूज मिल चुके हैं और कमेंट भी आठ हजार से ज़्यादा मिल चुके हैं